mausam samachar में आपका स्वागत है। मौसम की लेटेस्ट खबरें पाने के लिए तुरंत सब्सक्राइब करें MTV NEWS INDIA को।
यूपी बिहार में बारिश बढ़ाएगी टेंशन तो पहाड़ों पर होगी बर्फबारी। मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। आपको बता दें, देश के कई राज्यों में कड़ाके की ठंड की विदाई हो रही है, लेकिन कई राज्यों में बारिश ने लोगों की थोड़ी मुश्किलें बढ़ा दी हैं। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने बताया है कि पश्चिमी हिमालय की तरफ एक वेस्टर्न डिस्टर्बेंस बन रहा है, जिसके कारण देश के कई हिस्सों में बारिश होने के आसार हैं। उन्नीस से इक्कीस फरवरी के दौरान पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश और राजस्थान में बारिश हो सकती है। वहीं आईएमडी ने उन्नीस फरवरी को जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश में भारी बारिश का येलो अलर्ट जारी किया है। मौसम विभाग के अनुसार 20 फरवरी 2024 को जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद और हिमाचल प्रदेश में व्यापक रूप से हल्की मध्यम बारिश और बर्फबारी के साथ अलग अलग स्थानों पर भारी बारिश और बर्फबारी होने की संभावना जताई है। फरवरी का महीना आधा बीत चुका है, बावजूद इसके उत्तर प्रदेश वासियों को ठंड से पूरी तरह से राहत नहीं मिल पाई है। अभी भी मौसम में उतार चढ़ाव दिखाई दे रहा है। दिन के तापमान बढ़ा हुआ है और सूरज ढलते ही फिर तापमान में गिरावट हो जाती है। मौसम विभाग ने कहा है कि आज शुक्रवार को अधिकांश जिलों में दिन में धूप खिलेगी और 18 फरवरी के बाद मौसम में बदलाव आएगा, तो कहीं कहीं बारिश। मध्य प्रदेश के मौसम का मिजाज इन दिनों काफी तेजी से बदल रहा है। बेमौसम बारिश और ओलावृष्टि से प्रदेश के कई हिस्सों में फसलों को खासा नुकसान हुआ है, तो वहीं बादल छाए रहने से तापमान भी बदला है। इस बीच अब मौसम एक बार फिर करवट लेता नजर आ रहा है। उत्तर से ठंडी हवाओं के आने का सिलसिला शुरू हो चुका है, जिसके कारण अगले 48 घंटे में न्यूनतम तापमान में गिरावट आ सकती है। 19 फरवरी को एक नया पश्चिमी विक्षोभ आ रहा है, जिसका असर भी प्रदेश के कई हिस्सों में पड़ेगा। उत्तर पूर्व मध्य प्रदेश के ऊपर चक्रवाती घेरा बना हुआ है। दूसरा चक्रवाती घेरा महाराष्ट्र के मराठवाड़ा में है, लेकिन ये चक्रवाती घेरे मौसम को प्रभावित नहीं कर पा रहे हैं। साथ ही पश्चिमी विक्षोभ भी सक्रिय नहीं है। 20 फरवरी को नया पश्चिमी विक्षोभ आ रहा है, इसका असर उत्तर भारत के ऊपर रहेगा। फिलहाल प्रदेश में अधिकतम न्यूनतम तापमान दोनों में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ रही है। लखनऊ मौसम केंद्र की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक उत्तर प्रदेश में मौसम एक बार फिर से बिगड़ने का पूर्वानुमान है। बता दें कि बुधवार को अचानक घना कोहरा पूरे प्रदेश में देखा गया। गुरुवार की सुबह हल्का कोहरा प्रदेश के अलग अलग हिस्सों में देखने को मिला। कह सकते हैं कि अभी दो से तीन दिन तक वक्त सुबह के दिन हल्का कोहरा देखने को मिलेगा। उन्नीस फरवरी से मौसम विभाग के मुताबिक हल्की बारिश का पूर्वानुमान है, जिससे फिर से मौसम बिगड़ेगा। फिलहाल अभी 25 फरवरी तक मौसम इसी तरह मिला जुला रहेगा। 26 फरवरी के बाद तापमान चढ़ेगा। इसके अलावा दक्षिण भारत के तमाम हिस्सों में बिजली की चमक और गरज के साथ बारिश होने की तापमान में गिरावट दर्ज की गई। इसके साथ ही दिल्ली एनसीआर और आसपास के हिस्सों में सुबह सुबह घना कोहरा जरूर छाया गया, लेकिन अब सर्दी का सितम काफी कम हो गया है। पहाड़ों पर बर्फबारी होने से तापमान में बड़ी गिरावट देखने को मिल रही है, जिससे कड़ाके की सर्दी भी पड़ रही है। मौसम से जुड़ी जानकारी के लिए लाइव मौसम खबरों के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।